Welcome dear teachers, आज आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके मैं आया हूं। This video is related to updating students data on Udiseplus। क्या है कि हमारा जो यूडाइस कारस्पॉन्डेंट था, जो यूडाइस की डिटेल भरता था स्कूल की, कहीं गलती से उसने बच्चे की पेरेंटेज जो है, फादर्स नेम है या मदर्स नेम है, वो उसमें कुछ एरर आ गया यानी गलत हो गया उसको, या बच्चे की डेट ऑफ बर्थ टाइपिंग करते वक्त गलत हो गई, या उसका जेंडर जो है वो गलत हो गया। क्या ये चीज़ें हम ठीक कर सकते हैं? Yes, of course we can change these details, we can update these details अपने स्कूल यूज़र से ही। वहाँ पे हमें जो ब्लॉक एमआईएस होता है या डिस्ट्रिक्ट एमआईएस होता है, जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम यूडाइस का होता है, ब्लॉक लेवल पे उसका एक कोऑर्डिनेटर होता है and also at the district level. अगर हमने बच्चे की कोई चेंज करनी होती थी, चाहे उसका नाम है, उसका डेट ऑफ बर्थ है या उसका जेंडर है, अगर हमें उसमें कोई चेंज करनी है या आधार में कोई चेंज करनी है, तो उसके लिए हमने फार्म, वो जो मैंने आपको बताया था एस ओ थ्री एक फॉर्म भरना पड़ता था, उसके रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाई है। I have shared the link of that particular video in my description box. अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो you can watch. लेकिन वो किन बच्चों के लिए था जो सेकंड से लेकर बच्चे ट्वेल्थ तक है। लेकिन अगर आपने नया बच्चा ऐड किया है in the class pre primary, whether it is nursery, lower KG और अपर केजी और फर्स्ट, आपने बच्चा तो ऐड किया, लेकिन कुछ देर के बाद आपको ख्याल आया हमने जो बच्चे की डिटेल डाली थी उसमें बच्चे की जो पेरेंटेज है, जिसमें फादर्स नेम, मदर्स नेम है, या उसका जेंडर जो है, या जो डेट ऑफ बर्थ है वो गलत हुई है, क्या हम उसको अपडेट कर सकते हैं? Yes, we can update that detail of a child. उसके लिए क्या यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे मेरे पास जो है जैसे नर्सरी क्लास है, then lower KG, then upper KG, ठीक है। मैं क्या करूँगा, मैं मान लीजिए मुझे नर्सरी में किसी बच्चे का जेंडर जो है वो गलत हो गया था, उसे मुझे ठीक करना है। वो प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा क्या ठीक हो सकता है या नहीं। उसके फादर का नाम गलत हो गया था, या उसके मदर का नाम गलत हो गया था, या उसकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो गलत हो गई थी। Can we change that? Yes. तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे, यहाँ पे जो व्यू मैनेज वाला ऑप्शन आता है हर क्लास के आगे, I will click on it, ठीक है। व्यू और मैनेज पे जो ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे, तो यहाँ पे बच्चों की डिटेल आ जाएगी। बच्चों की डिटेल आ गई। अब मुझे मान लीजिए ये जो पहला बच्चा है, ठीक है, आबरू जान, मुझे इसकी डिटेल्स को अपडेट करना है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं क्लिक करूँगा इसकी जीपी पे, यानी जो यहाँ पे इसकी जीपी है टॉप पे ही दिख रही है आपको। जो ही मैं जीपी पे क्लिक करूँगा तो यहाँ बच्चे की डिटेल आ जाएगी सारी, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब इम्पॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे देखने वाली है, यहाँ पे देखिए बच्चे का जो नाम है उसको हम यहाँ से हम एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बच्चे की डेट ऑफ बर्थ देखिए, ठीक है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। देखिए फॉर एग्जांपल मैं यहाँ डेट ऑफ बर्थ पे डालूंगा तो I can change it, ठीक है।
तो यहाँ से मैं इसको चेंज कर सकता हूँ, हालांकि मैंने बिल्कुल सही देखी है, इसमें मैं कोई चेंज नहीं करूँगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये तो डेट ऑफ बर्थ की बात हो गई, यहाँ पे जेंडर देखिए, मान लीजिए मुझे मेल जेंडर लिखना था, ठीक है, लेकिन सेकंड से ट्वेल्थ तक का जो केस है उसमें आपने क्या करना है, you have to contact your block और district coordinator of Udiseplus, ठीक है। अब जेंडर पे जो ही मैं क्लिक करूंगा तो सारे जेंडर ओपन हो जाएंगे। मान लीजिए मेरा मेल था, ठीक है, तो मैं मेल को सिलेक्ट करता, देखिए हो रहा है, एडिट हो रहा है जेंडर भी यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे केस में कोई बदलाव की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बस दिखा रहा हूँ कि आप कहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चे की माँ का नाम जो है, ठीक है, इस पर जब मैं इस डब्बे पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए I can update the details. साथ में यहाँ पे देखिए फादर्स नेम पे भी मैं इसे क्लिक करूँगा तो I can also update this detail if needed, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे एक और चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, do you want to change Aadhaar details in SDMS student database management system. अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा, ठीक है, अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, ये देखिए ये जो डब्बा है, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा, देखिए अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा, देखिए इनवैलिड आधार फॉर्मेट, ठीक है, तो यहाँ से मैं आधार को चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, यहाँ से वैल्यूज डाल के, ठीक है, मैं चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, मगर मुझे यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब मुझे नीचे क्या करना है, नीचे आके मुझे यहाँ पे ये जो ऑप्शन मिल रहा है, आपको दिख रहा है अपडेट का, जिस फॉर्म में whether it is GP, whether it is EP या it is FP, चाहे जनरल प्रोफाइल है, एनरोलमेंट प्रोफाइल है, स्टूडेंट फैसिलिटी फॉर्म है, हर एक को आपने क्या करना है, you have to update. नीचे आएगा अपडेट का ऑप्शन, जो ही आप अपडेट करोगे ऊपर की जितनी भी आपने चेंजेस की हैं वो सारी चेंजेस इसमें आ जाएंगी, यानी ये जो बच्चे की डिटेल्स हैं these will be updated. लेकिन इंपॉर्टेंट बात याद रखने की है कि ये जो बच्चे हमें हमने नए ऐड किए हैं, whether in nursery, lower KG और अपर केजी और फर्स्ट क्लास, उनका जेंडर, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनके माँ का नाम, उनके बाप का नाम जो है हम क्या कर सकते हैं, वी कैन एडिट डेट। हाँ, उनका आधार नंबर भी अगर एडिट करना होगा we can also edit date. And finally we have to click on update. जो ही हम लोग एडिट अपडेट पे क्लिक करेंगे तो ये जो बच्चे का डाटा जो है वो अपडेट हो जाएगा। तो ये थी आज की वीडियो, आशा करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।